हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं रोशनी मैम स्वागत करती हूँ आप सभी का UP Board के number one learning platform UP board high school Vidyakul में। आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई को एकदम शानदार और जानदार तरीके से कर रहे होंगे। तो फटाफट से मेरे सारे बच्चे आ जाए ताकि आज के सेशन को शुरू किया जा सके, क्योंकि आज का सेशन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। बिकॉज इंटरेस्टिंग इसलिए होने जा रहा है क्योंकि आज आप ऐसी चीज़ के बारे में पढ़ पढ़ने जा रहे हो जिसे आपने कभी देखा ही नहीं है। इनफैक्ट उसको आपने सिर्फ और सिर्फ फील किया है, कभी उसको अपनी आंखों से देखा नहीं है। उसके प्रेजेंस को महसूस कर सकते हो और वो अब भी आपके आस पास है, बस आप उसे देख नहीं पा रहे हो, लेकिन महसूस करो वो अब भी आपके आसपास है। अरे भूत की बात नहीं कर रही भाई, भूतों क्यों डर गए, भूत की बात नहीं कर रही हूँ, किसी घोस्ट चुड़ैल डायन की बात नहीं कर रही हूँ, बात कर रही हूँ विंड की, हवा की, जो हर समय हमारे आसपास रहती है लेकिन हमें दिखाई नहीं देती। हम सिर्फ उसकी प्रेजेंस को महसूस कर सकते हैं कि हाँ हवा चल रही है। हर समय भूत की बात करते हो यार, भूत भूत कुछ नहीं होता है, थोड़ा समझो। हाँ वो बात की बात है कि आपके सोते टाइम कोई अचानक से आपके पैर खींचने लगे, मे भी हो सकता है वो आपके भाई बहन हो। हाँ वो बात की बात है कि आप सो रहे हो और अचानक से कोई आपको टांग दे, हो सकता है स्पाइडरमैन आ गया हो, है ना। तो भूत थोड़ी होता है, है ना। भूत वूत का नाम मत लेना क्लास में, है ना। मैं डर जाऊंगी तो तुम लोग को पढ़ाएगा कौन, ठीक है। तो विंड शुरू करने जा रहे हैं, तो देखो हम लोग चैप्टर में थोड़ा सा बता देती हूँ। यहाँ पे ना विंड को दो तरीके से दर्शाया गया। मतलब पहले जो स्टेंजेस में आप पढ़ोगे कि विंड को दर्शाया गया है एक डिस्ट्रॉयर के रूप में, कि वो हर चीज़ तहस नहस कर रही है, और दूसरे स्टेंजा में विंड को एक फ्रेंड के रूप में दर्शाया गया है। लेकिन अब डिस्ट्रॉयर क्या कर रही है, फ्रेंड कैसे हो गई, क्या, उस सबको जानने से पहले हम जानते हैं कि हमारी जो विंड पोयम है उसके पोएट कौन है, यानी इतनी खूबसूरती से, इतनी खूबसूरत तरीके से आखिर किसने इस कविता को लिखा है, है ना। तो देखो इस कविता के जो पोएट हैं, कवि हैं, वो है सुब्रमण्यम भारती। सुब्रमण्यम भारती ऑफ कोर्स नाम से पता चल रहा है कि भारतीय थे, यानी हमारे प्यारे भारत देश के ये कवि थे। और इनका जन्म बेटा एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। क्या ये एक ब्राह्मण थे जिनका जन्म हुआ था 1882 में। कब हुआ था बेटा इनका जन्म? इनका जन्म हुआ था 1882 में। He was an Indian poet. बोलने की जरूरत ही नहीं है, नाम से पता चल रहा है कि ये एक भारतीय कवि थे एंड राइटर और लेखक भी थे। देखो ये कविता और लेख, मतलब कविता और कहानियां दोनों ही लिखा करते थे। He is regarded as a father of modern Tamil style. ये मॉडर्न तमिल स्टाइल के फादर, यानी मॉडर्न में जो तमिल चलती है उसके इन्हें फादर कहा जाता है। Through his writing he join the fight of Indian India's freedom from the British rule. अपनी लेखक, अपनी लेखकी के चलते, यानी लेख लिखते लिखते इन्होंने इंडियन आर्मी ज्वाइन की।
और हमारे देश के खातिर ये ब्रिटिश सरकार से इन्होंने लड़ाई की और हमारे देश के खातिर ये शहीद हो गए। मतलब ये हमारे क्रांतिकारी जो हैं फ्रीडम फाइटर भी हैं, है ना, क्रांतिकारी फ्रीडम फाइटर भी है। तो ऐसे राइटर्स, ऐसे कवियों के लिए मेरी तरफ से तो सैल्यूट है और सत सत नमन है कि जिन्होंने लिखा लिखा तो लिखा, कविताएँ लिखी और दूसरी चीज़ हमारे देश को आज़ाद कराने में अपनी भूमिका भी निभाई। इनकी मृत्यु बेटा 1921 को हुई, उन्नीस सौ इक्कीस में हुई, यानी इस दिन ये हमें छोड़ करके, इस पूरे संसार को छोड़ के यहाँ से चले गए। चलो <clears throat> आगे देखते हैं, हम कविता यहाँ से देखो शुरू कर रहे हैं। विंड कम सॉफ्टली, कवि क्या कह रहे हैं कि हवा तुम थोड़ा धीरे बहो या धीरे चलो। Don't break the shutters of the windows, तुम खिड़कियों के कांच को मत तोड़ो। पेपर्स को मत बिखराओ। शेल्फ जो वो आप देखते हो ना, बुक लकड़ी का मतलब वो होता है अलमारी टाइप जिसमें बुक्स रखी जाती हैं, उसको शेल्फ बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> क्या बोल रहा है कि बुक्स को शेल्फ से मत गिराओ। There look what did you throw them all down, देखो तुमने क्या है सारी चीजें नीचे गिरा दी। You tore the pages of the books, तुमने सारे बुक के पेजेस को फाड़ दिया है। तुम बारिश को दोबारा से ले आई हो, तुम बहुत ज़्यादा चालाक हो। Fame crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, तुम सारे <coughs> घरों को क्या करती हो, तहस नहस कर देती हो, दरवाजों पे दस्तक देते हो जा करके। Crumbling wood, crumbling bodies, crumbling leaves, crumbling hearts, और तुम टूटती हुई लकड़ियाँ, टूटती हुई इंसान की शरीर, टूटते हुए जीवन और टूटते हुए हार्ट का कारण हो। The wind god winnows and crushes them all, और जो ये हवा के देवता है ना, वायु देवता है, वो जब चलते हैं ना तो उनके रास्ते में आने वाली जो भी चीज़ें होती है, कोई इंसान हो, कोई ऑब्जेक्ट हो या कोई जानवर हो, सबको कुचलते हुए वो निकल जाते हैं। अब इसका देखो हम फुल अनुवाद पढ़ते हैं। कह रहा है हे पवन तुम थोड़ा धीरे धीरे बहो, खिड़कियों के दरवाजों को मत तोड़ो, कागजों को मत बिखराओ, शेल्फ पर रखी किताबों को नीचे मत गिराओ। अरे देखो तुमने क्या कर दिया, तुमने उन सबको नीचे गिरा दिया, तुमने पुस्तकों को पृष्ठ फाड़ दिए, तुम फिर वर्षा ले आई, तुम निर्बलों का मजाक उड़ाने में बहुत चतुर हो। कमजोर ढहते मकान, टूटते द्वार, टूटती कड़ियां, टूटती लकड़ियां, बिखरते शरीर, बिखरता जीवन, टूटते हृदय, वरुण देवता इन सबको उड़ा देते हैं तथा कुचल डालते हैं, जैसे कि मैंने आपको पढ़ते टाइम बताया। ये तो फर्स्ट पैराग्राफ में था जहाँ पे आप पूरी तरीके से देख सकते हो कि विंड को एक डिस्ट्रॉयर के रूप में, विंड को एक सब चीजें तबाह करने वाले चीज के रूप में दर्शाया गया है। Now come to the next paragraph, क्या कह रहा है?
He would not do what you tell him, ये वो नहीं करेगी जिस जो जैसा तुम कहोगे। अब यहाँ कवि से कुछ कह रहा है कोई, so come let's build a strong home, मतलब तुम हवा से अगर ये सब करने कहोगे तो हवा तुम्हारी बात नहीं सुनेगी। क्यों ना हम एक काम करें, हाँ, एक हम ना स्ट्रॉन्ग होम्स बता, बनाते हैं, मतलब मजबूत घर बनाते हैं। हम दरवाजों को खूब मतलब तेज जोड़ते हैं, मतलब बहुत अच्छे से जोड़ते हैं, अपने शरीर को खूब मजबूत करते हैं, अपने हृदय को मजबूत करते हैं। Do this and the wind will be friend with us, और ये सब करके देख लो, हवा तुम्हारी एक ना एक दिन दोस्त बन जाएगी। The wind blows out weak flames, wind जो है, हवा जो है क्या करती है, blows out the weak flame, मतलब बोल रही है कि जो पवन होती है, हवा होती है, वो दुर्बल अग्नि को बुझा सकती है, लेकिन वही अगर जो आग हो वो तेज हो तो उसे वो और ज़्यादा तड़कती भड़कती बना सकती है। हवा से दोस्ती करना बहुत अच्छा है और ये हमें हर दिन जो है एक आशीर्वाद देगी। तो अब देखो मैंने कहा था ना हवा को इस पैराग्राफ में एक दोस्त के रूप में दर्शाया है, तो देखो क्या बोल रहा है कि वह पवन वैसा नहीं करेगी जैसा तुम कहोगे, इसीलिए आओ मजबूत मकान बनाएं, द्वारों को दृढ़ता से जोड़ें, शरीर को शुद्ध बनाने में अभ्यास करें, हृदय को दृढ़ बनाएं, ऐसा कर लें और पवन हमारी मित्र बन जाएगी। पवन दुर्बल अग्नि को बुझा सकती है लेकिन तीव्र अग्नि को गर्जनावान और प्रचंड बना देती है। वो सुनियो ना, आरंभ है प्रचंड बोल मस्तकों के झुंड, आज जंग की घड़ी की तुम गुहार दो, है ना। आन बान शान हो या किस जान का हो ढाल, आज इंद्रधनुष के बाहर पे उखाड़ दो, है ना। तो वही उसके मित्रता अच्छी, किससे, किससे मित्रता अच्छी है, उससे मतलब हवा से, वायु से, पवन से मित्रता अच्छी है। हम प्रतिदिन उसकी प्रशंसा करते हैं, किसकी, हवा की, वायु की या फिर पवन की प्रशंसा हम प्रतिदिन करते हैं। चलो नेक्स्ट देखते हैं सेंट्रल आइडिया। देखो ये पे-, यहाँ पे खत्म हो गई, अब हम इसका सेंट्रल आइडिया समझते हैं कि आखिर ये समझाना क्या चाह रही है, हवा का मतलब क्या समझाना चाह रहे हैं वो देखते हैं। देखो, the poem Wind inspire up face the challenge throw at us with grit and firm determination. असल में ये जो कविता आपकी हवा है ना, ये उन चुनौतियों के चैलेंजेस यानी उन चुनौतियों के बारे में बता रही है जो अक्सर इंसान के जीवन में आती हैं, और बता ये रही है कि हमें उसे धैर्य और दृढ़ निश्चय के साथ संभालना चाहिए। We should be strong enough to face all the hardship of life with courage. हम खुद ही में इतना, हम खुद, हम खुद में ही इतना मजबूत हमें होना चाहिए कि ज़िंदगी में आने वाले किसी भी दिक्कतों को हम पूरे साहस के साथ संभाल सकें। विंड जो है वो प्रॉब्लम्स को सिंबलाइज कर रही है, यहाँ पे विंड जो है वो दिक्कतों को दिखा रही है। And obstacles that we all face and go through some points of time of in our life. और क्या कह रही है कि कह ये रही है कि हवा उन समस्याओं और बाधाओं का प्रतीक है जिनका हम सभी अपने जीवन में कभी ना कभी सामना करते हैं। यानी कभी ना कभी हमारे जीवन में एक ऐसा मोड़ ज़रूर आता है जब हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। वही चीज़ यहाँ पे बता रहा है कि जो कविता हवा है हमारे सामने आने वाली चुनौतियों और धैर्य संकल्प के साथ सामना करने के लिए प्रेरित कर रही है। हमें इतना मजबूत होना चाहिए कि हम जीवन की सभी कठिनाइयों का साहस के साथ सामना कर सके। हम उन समस्याओं और बाधाओं का प्रतीक है जिनका हम सभी अपने जीवन में कभी ना कभी सामना करते हैं। क्लियर? <clears throat> चलो क्या बोल रहा है आप, क्वेश्चन आंसर्स हैं, ठीक है। पूरा ये वन शॉट था, अभी हम क्वेश्चन आंसर्स को देख लेते हैं। <coughs> पहला क्वेश्चन आंसर दिया है, what are the things the wind does in first stanza. बोला फर्स्ट स्टैंजा में जो विंड है वो क्या कर रही है, तो मैंने बताया आपको फर्स्ट स्टैंजा में विंड क्या कर रही थी, खिड़कियों के कांच तोड़ रही थी, दरवाजों पे खटखटाहट कर रही थी, पेपर बुक्स को बिखरा रही थी, पेपर के बुक के पेपर्स को फाड़ रही थी, है ना। देखो बारिश को दोबारा से ले आ रही थी, बुक सेल से बुक गिरा रही थी, देखो वही सारी चीजें लिखा हुआ है ना। कागजों को बिखरा रही थी, बुक सेल से किताबें गिरा देती थी, किताब के पन्नों को फाड़ डालती है, खिड़कियों के शटर तोड़ देती है। तो यही सब क्या है फर्स्ट स्टैंजा में विंड कर रही है। नेक्स्ट है, have you seen anybody winnow grain at home in a paddy field? What is the word in your language or winnowing? What do people use for winnowing? Give the words in your language if you know them. बोल रहा है कि एक विनोइंग की बात की जाती है। बोले कि आपने ने किसी भी घर पर या धान के खेत में अनाज पछोड़ते या बरसाते देखा है। विनोइंग के लिए उसकी भाषा में क्या शब्द है, विनोइंग के लिए लोग किस चीज़ का प्रयोग करते हैं, यदि आपको पता है तो अपने शब्दों में या भाषा में लिखो। विनोइंग पूछ रहा है, जो आपने देखा होगा ना, जो धान होता है उसको जब वो कर लिया जाता है, निकाल लिया जाता है, तो उसको ऐसे उसाया जाता है हवा में, तो उसकी बूसी बूसी अलग हो जाती है और धान नीचे गिर जाता है, है ना। तो वही तो हमारे तरफ उसको उसको हमारे तरफ क्या बोलते हैं, हमारी तरफ उसको उसाना बोलते हैं, उसाना। अब आप लोग बताना कमेंट करके कि आपकी तरफ क्या बोलते हैं, हमारी तरफ बोलते हैं उसको उसाना। तो क्या बोल रहा है कि हाँ मेरी अंकल की, मेरे चाचा का घर है, वहाँ पे एक वुमेन को मैंने विनोइंग करते हुए देखा था, यानी उसाते, देखो मैंने बताया ना मेरी तरफ उसाते बोलते हैं, ये देखो उसाते देखा था। और मेरी लैंग्वेज में हिंदी में इस मेरी तरफ जो है इसे उसाना ही बोलते हैं। हाँ मेरी तरफ इसे उसाना ही बोला जाता है। आप लोग कमेंट करके बताना प्लीज, कमेंट कमेंट करना आप लोग को क्या कमेंट करना है कि विनोइंग को आपकी तरफ क्या बोलते हैं, किसको, विनोविंग, विनोविंग को आपकी तरफ क्या बोलते हैं, क्योंकि मेरी तरफ तो इसे उसाना कहा जाता है। What does the poet say the wind god winnows? बोल रहा है, अब बोल रहा है कि पोएट पवन देवता के बारे में क्या बता रहा है, क्या कह रहा है। तो देखो अकॉर्डिंग पोएट के अकॉर्डिंग, मतलब कवि के अकॉर्डिंग क्या है, जो भ-, हवा के देवता हैं वो winnows everything that come into the way, books, paper, house, door. वो उनके रास्ते में आने वाले जो भी चीज़ होती, पेपर्स हों, हाउसेज हों, ट्रीज हों, सबको कुचलते और रौंदते हुए आगे बढ़ जाते हैं। ये बता रहे हैं किसके बारे में, वायु देवता के बारे में। आगे क्या है, what should we do to make friends with the wind. हमें हवा को, पवन को अपना दोस्त बनाने के लिए क्या करना होगा। तो अगर हमें अब हवा को अपना दोस्त बनाना है, हवा यानी दिक्कतों को अपना दोस्त बनाना है, तो हमें घरों को मजबूत बनाना होगा, यानी अपने इरादों को मजबूत बनाना होगा। हमें दरवाज़ों को बहुत दृढ़ता से जोड़ना होगा, यानी हमें अपने विचारों को और अपने लक्ष्य को बहुत दृढ़ता से पाना होगा। And makes our heart and body strong. और हमें अपने दिल और शरीर को बहुत मजबूत बनाना होगा कि चाहे जो भी दिक्कतें आए हम हर चीज़ का सामना हंसकर कर लें। <clears throat> देन है what do the last four lines of the poem mean to you. बोला कविता की जो लास्ट की चार पंक्तियां हैं वो आपसे क्या कहना चाहिए। तो देखो जो कविता की आखिरी चार पंक्तियां हैं वो क्या कह रही हैं कि जो लोग वीक होते हैं, है ना, जो लोग वीक होते हैं हवा उनको आसानी से बर्बाद कर देती है, लेकिन जो स्ट्रांग होते हैं, जो दृढ़ निश्चय वाले होते हैं, जिंदगी में हर समस्या को समाधान, मतलब हर समस्या का जिनके पास समाधान होता है, हवा उनकी खुद हेल्प करती है, यानी समस्याएं उनकी खुद दोस्त बन जाती हैं। We should therefore make friends with the wind. और इसीलिए कहा गया है कि विंड को हमें अपना दोस्त बनाना है, अपना दुश्मन नहीं बनाना है। ठीक है, चलो next question, how does the poet speak to the wind in anger और विथ ह्यूमर। बोल रहा है कि कवि जो है, अ, हवा से किस प्रकार से बात कर रहा है, यानी कि वो हवा से गुस्से में बात कर रहा है या हंसी से बात कर रहा है। You must also have seen और hear the word wind crumbling lives. आपने ये चीज़ पोएम में देखी भी होगी और सुनी भी होगी, क्रम्बलिंग लाइफ्स क्या मतलब है, आपका रिस्पॉन्स इस पे क्या है, पोएट क्या कहना चाह रहा है। तो देखो पोएट जो है वो हवा से बहुत हंस हंस के बात कर रहा है। Yes I have also seen, हाँ मैंने इस शब्द को देखा है, क्रम्बलिंग लाइफ्स। ठीक है, क्रम्बलिंग मतलब होता है कुचलते हुए या चूर होते हुए, चूर करते हुए। ठीक है, I do feel the wind is much stronger than man. और मुझे ऐसा लगता है कि जो विंड है वो इंसान से ज़्यादा ताकतवर है। It manipulates courage, strength and determination. क्या बोल रहा है कि तो आदमी के पास क्या क्या चीज़ें होती है, बुद्धि होती है, साहस होता है, शक्ति होती है, दृढ़ निश्चय होता है, और वो जो है हर दिक्कत का सामना कर सकता है। ऑलवेज फेस सच चैलेंजेस, वो कई हमेशा दिक्कतों का सामना कर सकता है। और मेरा तो ये कहना है To a great extent like its poet, कि जैसा जब पोएट कह रहा है ना, मेरा भी सेम वही चीज़ का मानना है, मेरा भी सेम वही मानना है जैसा पोएट का मानना है कि हमें विंड को अपना दोस्त बनाना चाहिए और हमें अपने जो हमारे जो भी निश्चय हो, हमारा जो कुछ भी लक्ष्य हो उसको मजबूत रखना चाहिए, ठीक है। तो मेरे प्यारे बच्चों ये था आपका कंप्लीट एक्सप्लेनेशन, यानी आपको यहाँ पे देखो सेंट्रल आइडिया पता चल गया है ना, सेंट्रल आइडिया पता चल गया, पोएम का एक्सप्लेनेशन पता चल गया, क्वेश्चन आंसर पता चल गया। इतनी चीज़ें पढ़ लो, देखो बहुत ज़्यादा पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, बहुत कम पढ़ने की ज़रूरत नहीं, ये उतना था जितना आपको बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम में आने के लिए है ना। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछता, या तो पोएम के पैराग्राफ से पूछता है या क्वेश्चन आंसर पूछता है और या फिर सेंट्रल आइडिया, वो हर चीज़ मैंने आपको पढ़ा दी। तो मेरे प्यारे बच्चों मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट सेशन में इसी तरह शानदार से क्लास के साथ और शानदार से चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। राधे राधे मेरे प्यारे बच्चों।